हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है राहिल और मैं आज आपके लिए फिर से इंट्रेस्टिंग वीडियो लेकर आया हूँ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि हमारी जो यह प्रेस है वह करण्ट माल रही है तो उसका हम उसे हम कैसे रिपैर कर सकते हैं जैसे कि मैं आपको प्रेस तो चालू है लेकिन वह करण्ट माल रही है यह देखे प्रेस के अंदर जो पूरा है करण्ट बढ़ गया है तो हम इसे कैसे रिपैर करेंगे अज हम यह देखने वाले तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम जो यह पीछे का कवर खोल लेंग और इसके जो वायर्ज है यह एक दो तीन वायर्ज और यह आर्टिंग हम इसे भी खोल लेंगे वायर निकलने के बाद इसका यह जो नट है जिससे कि यह आगे का स्विच निकलता है हम उसे भी खोल लेंगे और यह जो स्विच अईसे हम उपर करके पुश करके निकाल लेंगे यह स्विच इस तरीके से निकल जाएगा उसके बाद जो है यह जो प्लेट है इसके नीचे दो नट मिलेंगे हमें जिसे हमें खोल लेना पड़ेगा तो इन दोनों को भी हम खोल लेते हैं जिससे कि इस तरी हमारी पुरी तरीके से खोल जाएगी यह देखिए यह जो दोनों नट है हम निकाल लेंगे पुरी तरीके से और जो हमारी प्रेस हैं हमें इस बस उपर उठायकर रख देना है 90 परसेंट आफ दे टाइम यह जो नीचे की जो खोई ले इसके नीचे हमें पैकिंग डालनी होगी जिससे क्या हो करण्ट मारती है तो सबसे पहले हमें यह तीनों नट खोल लेने होगे कि अधिया और इसे खोलने के बाद हम जो यह इसे जो है वह हलकी से उठाके यह जो पैकिंग है यह पैकिंग प्रेस की जो कॉइल होती है उसी की होती है लेकिन जब हम खराब कोई निकालते हैं तो उसका प्लास्टिक जो है हमें निकाल कर इसे आज पैकिंग यूज करते हैं हमें इसे बस इसके नीचे डाल देना है इस तरीके से पैकिंग डालने के बद हम जो है इसका जो सीरीज में जो है चेक कर लेगे कि अब यह करेंट मार रही है या नहीं इसलिए हम करेंट चेक कर लेते हैं यह देखिए यह कॉइल तो चल रही है यह देखिए यह करेंट भी नहीं मार रही है तो हमारा जो काम है वह सक्सेस्फुल हो गया है और मैंने जो इस कस्टमर से कम से कम 40-50 रुपए तक कमा लिया है बस इस पैकिंग को डाल कर इसके कि यह तीनोनट फिट करने के बाद जो है हमने जिस तरीके से पुरा फ्रेस खोला था उसी तरह से हम पुरी तरह पैक कर देंगे अगर आपको मेरा यह वीडियो फसंद आया हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजेगा और अगर आप कोई नई इंट्रेस् में ज़रूर बताना मैं उसे सिखाने की पूरी कोशिश करूँगा अपने वीडियो में थैंक्यू वेरी मुच